किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़। आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम गेहूं की खेती के बारे में बात करेंगे। गेहूं में बालियां निकलते समय कौन सी चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, कौन सा spray करना चाहिए जिससे सभी पौधों पर बालियां भी एक साथ आए, बालियों की लंबाई ज़्यादा हो, दानों का भराव अच्छे से हो, बालियां चमकदार बने और हम गेहूं की खेती से पैदावार भी ज़्यादा ले सके। इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे खाद बताऊंगा जिनका प्रयोग आप गेहूं की गबोट अवस्था से बालियां बनते समय कर लेते हैं तो इससे आप गेहूं की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। कौन सी चीज़ें हैं, किस प्रकार प्रयोग करना है, कितनी मात्रा लेनी है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। आपको ये वीडियो पूरा देखना है। जो किसान हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाइए जिससे हम आगे कोई भी नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, गेहूं की फसल जब गबोट अवस्था में होती है, यह फसल की सबसे ज़रूरी स्टेज मानी जाती है। अगर इस समय पौधे को जिन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है वो पोषक तत्व हम हम अपने पौधे को दे देते हैं तो इससे सभी पौधों पर बालियां भी एक साथ आती है। और अगर आप गेहूं की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हैं तो सबसे ज़रूरी है कि गेहूं के पौधे पर बालियां एक साथ बने, जो बालियां होती हैं उनकी लंबाई अधिक हो, उनमें ज़्यादा दानों का भराव हो, ताकि हमें अंत में पैदावार ज़्यादा मिले। इस समय आपको दो चीज़ों का प्रयोग करना है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। आप अगर इन दोनों चीज़ों का प्रयोग कर लेते हैं तो आप गेहूं की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। गेहूं की गबोट अवस्था से बालियां बनते समय, इस समय आप गेहूं में जब बालियां निकलना शुरू होती है शुरुआती स्टेज में एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें मौजूद फास्फोरस एक प्रकार से पौधे के तने को मजबूत बनाता है, साथ ही पौधे की जड़ों का विकास अच्छे से करता है। पोटास बालियों की लंबाई बढ़ाता है। पोटास की मदद से सभी पौधों पर बालियां भी एक साथ बनती है, बालियों की लंबाई भी ज़्यादा निकलती है। लगभग एक एकड़ में एक किलोग्राम एन पी के जीरो बावन चौंतीस का आपको प्रयोग करना है, जिससे सभी पौधों पर बालियां भी एक साथ बनेगी और बालियों की लंबाई भी ज़्यादा निकलेगी। साथ ही इसके साथ आपको बोरोन का प्रयोग करना है। बोरोन एक प्रकार का सूक्ष्म पोषक तत्व है। गेहूं की फसल में अगर आप बोरोन का प्रयोग करते हैं तो बोरोन का प्रयोग करने से गेहूं की फसल में कई सारे फायदे होते हैं। बोरोन का प्रयोग करने से गेहूं में बालियों में दानों का भराव अच्छे से होता है, बालियां चमकदार बनती हैं, दानों में एक चमक पैदा होती है जिससे दाना आकर्षक बन जाता है। इसके अलावा दानों का भराव भी अच्छे से होता है। बोरोन एक प्रकार का सूक्ष्म पोषक तत्व है। अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपको कई सारे फायदे देखने को मिलेंगे।
एक एकड़ में लगभग आपको 100 ग्राम बोरोन का प्रयोग करना चाहिए। आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस के साथ बोरोन का प्रयोग कर सकते हैं जब गेहूं में बालियां निकलना शुरू होती है, जब गेहूं की गबोट की अवस्था होती है। इस समय अगर आप इन दोनों चीज़ों का प्रयोग कर लेते हैं तो सभी पौधों पर बालियां भी अच्छे से बन जाती है, बालियों की लंबाई ज़्यादा बड़ी होती है, उनमें ज़्यादा दानों का भराव होता है, साथ ही दानों में एक चमक पैदा होती है, दानों का आकार भी मोटा होता है और आप गेहूं की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। तो गेहूं में आप इन दोनों चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं और आप गेहूं की खेती से बम्पर उत्पादन ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और अपने किसान भाइयों के पास शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय किसान।